आप देख रहे हैं ग्लोबल इंडिया टीवी जोरान उक्त भगवा यात्रा में सबसे पहले सुसजित घूरो पर सवार भगवा ध्वज लिए युवा चल रहे थे वही नालचानगर में निकलने वाली रादा कृष्ण प्रभाद फेरी के साथ युवाओं के निर्ते करती टोली चल रही थी उक्त भगवा यात्रा का जगा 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 भविस्वागत भी किया गया यात्रा बस स्टेशन होते हुए नगर ब्रमण करती नर्सिंग मंदिर प्रांगर पहुची जहां पर आदा कृष्ण प्रभाद फेरी कलरी पया टू मादल टीम को पंडित मदु सुधन शर्मा के सौजन से प्रदिक्चन भेट किया गया एवं उसके पशाष श्रीनर सिंग भगवान की आरतिकर यात्रा का समापन किया गया गुलबल इंजिया टीवी के लिए नालसा से रविंदर से सोधिया के रेपो हिंदू रित्यवाज के माध्यम से जो महाय आता है जो नाव वर्ष चेतिन वरत से चालू होता है तो यहां प्रतिवर्ष एक विशाल भगवाई आत्रा का आविजन कर हम एक दुसरे को नव वर्ष की शुपकामनाई देते हैं इसे कि सात में हम नव वर्ष का आ अप्रारा करते हैं हमारे छेत्र में नहीं पूरे नगर में और आसपा से ग्रामेंड इस यात्रा में बड़ी संक्या में भाग लेकर उच्छा हर उप्रुवक इस नव वर्ष्ट को मनाते हैं आज हिंदू नया वर्ष बनाएगा तो क्या इस यात्रा का क्या मकसद है आप सभी को जैशी राम आप सभी को में बताना चाहती हूं कि गुड़ी पड़वा नव वर्ष की आज हमारा प्रारंब हुआ है हिंदू नव वर्ष आज के ही दिन प्रारंब होता है जो हम केलेंडर के हिसाफ से मनाते हैं वो हमारा पर्व नहीं है गुड़ी पड़वा पर्व हिंदू वर्ष का सबसे महत्वपून पर्व है आज हमारे आलचा नगर में गड़काली का मंदिर से यात्रा प्रारंब हुई नगर भ्रमन करती हुई नर्शिंग मंदिर में इसका समापन हुआ इसका उद्देश यही है कि समस्त हिंदू समाज एकत्रित होकर यह पर्व मनाए और हर वेक्ति के प्रती यह धर्म के प्रती जागरण की भावना पेदा की इसमें बच्चियों को बच्चियों के द्वारा लाठी प्रदर्शन किया गया आत्मरक्षा के गुण बताए गए औ और समस्त मात्र शक्तियां इस कारिक्रम में उपस्तित रही और नालचा नगर में यह कारिक्रम भवित्ता से प्रताराइट किया गया आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद मेरा नाम सोनाली डिंपल कुश्वा नालचा